हाई फ्रेंद्स वेलकम बैक टो माई लिटल गार्डन और दोस्तों आज की वीडियो में लेकर आई हूँ डियाई वाई बर्ड्स पर तो चलिए हम इसे बनाती हैं यह हमारी गार्डन में हो तो गार्डन हमारा बहुत सुन्दर लगता है और फ्रेंद्स यह आगया है मेरा क्ले जिससे मैं आज बर्ड्स बनाऊंगे तो यह क्ले मुझे मैंने ओनलाइन लिया है यह एर हार्डनिंग होता है इसे धूप में रखने की जरूरत नहीं होती है यह हवा में ही सूख जाता है तो यह है 500 ग्राम का तो और यह मिला है मुझे 300 रुपीज में और 250 ग्राम में भी यह वैसे आता है आप देख सकते हैं इस पर लिखा है एर हार्डनिंग मॉडलिंग क्ले इससे हर एक छोटी छोटी चीजे जो भी हम बनाना चाहते हैं वो बहुत अच्छे से उसके डिटेलिंग हम कर पाते हैं यह वैसे तो हमारे लोकल म उसके इलावा आप अगर एक या दो ही बर्ड बनाना चाहते हैं तो आप एमसील भी लेकर बना सकते हैं वो भी बिल्कुल सिमेंटेड हार्ड होती है तो यह भी बिल्कुल वैसा ही होगा तो चले हम इसे खोल लेते हैं अब और अब मैंने इसे पैक से बाहर निकाल लिया है यह बहुत सॉफ्ट है बिल्कुल डो की तरह जैसे आटा हो तो अभी मैं एक एक करके आपको इसके बाड़ी पार्ट्स बनाना बता देती हूं बहुत इस सिंपल वे में सबसे पहले मैं बनाओंगी उसके विंग्स जो चिडिया की जो पंक होते हैं देखिए आप किस तरह स आप अपने हिसाब से बड़ी चिडिया भी बना सकते हैं चोटी भी बना सकते हैं सबसे अच्छा बहुत बढ़िया ये कले है तो बिल्कुल राउंड शेप में देखिए बनाने के बाद मैंने इसे दो पार्ट में कर दिया है यह है उसकी विंग्स और नेक्स जो मैं हैंगे तो वो हेट से थोड़ा सा बड़ा रखें सबी को बिल्कुल राउंड शेप में रखना है ये बहुत सिंपल इसी वे में बता रही हूं आपको मैं और ये जो छोटी सी है ये उसका मैं बनाऊंगी हैड बस सिंपल सा हाथ से राउंड करेंगे हम और ये जो हमारे सा लेकर बस उसे पॉइंट करना है आगे से देखें ये आ गया है उसका बिक और ये बनाऊंगी अब मैं टेल जो हम इसकी जो चोंच बना रहे हैं उससे थोड़ी सी जादा लंबी रखेंगे उसकी टेल को तो हो गया है ये बॉड़ी पार्ट्स बनकर बिल्कुल रेड़ी और यहाँ पे सभी बॉड़ी पार्ट्स रेड़ी हैं अब मैं इनको अटाच करूँगी और इसे अटाच करने के लिए मैंने कुछ यहाँ पे ये स्टिक्स रखे हैं ये इस तरह के आप चाहे तो टूथपिक का जो स्टिक होता है वो भी यूज में ला सकते हैं ये बॉड़ी और इसकी हैट को मैं फिक्स करके बताती हूँ आपको सबसे पहले हम चोटी से एक स्टिक लेंगे उसको इस तरह से अंदर को इंसर्ट करेंगे और उसी के साथ इसके हैट को लगा देंगे ये इस तरह से अगर हम इसमें स्टिक्स यूज करेंगे तो इसके अलग होने का डर नहीं रहेगा इसके बिना भी आप अटाच कर सकते है ये बहुत सॉफ्ट होते हैं, ये बहुत अच्छे से एक दूसरे में स्टिक हो जाते हैं और ये मैंने लगा दिया है इसके टेल को टेल थोड़ी सी नीचे के साइड रखें, उसके हैड को जरा अप साइड रखें जरा उपर की तरफ उठा कर रखें और अब हम इसकी चोंच जो है, वो भी इसके साथ अटाज कर लेते हैं आप चाहें तो इस तरह के स्टिक्स का यूज ना भी करें, ये बहुत एजिली एक दूसरे से स्टिक हो जाते हैं ये ज़्यादा स्टिक्की तो नहीं होते हैं, पर एक दूसरे से अच्छी तरह से ये चिपक जाते हैं, कोई परिशानी नहीं रहती है, आप देख सकते हैं ये कैसे मैंने लगाया है, अब मैं लगा देती हूँ विंग्स को इसके ज़्यादा ये चिडिया ना ज़्यादा बड़ी है ना छोटी है, बहुत मीडियम साइज का मैंने बनाया है, तो दोनों तरफ से मैं स्टिक्स लगा रही हूँ इसे, ये बहुत अच्छे से सभी पार्ट्स को होल्ड करके रखेगा, तो फ्रेंट्स इसे अच्छे तरह से 24 घंटे के लिए इसी सूखने रखने रख दीजेगा आप, ये बाद में बिल्कुल सिमेंटेड हाड हो जाएगा, ये पूरा रेडी है, आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये, और आप इसके टेल देखिए, ये ज़रा मैंने फ्लाट और राउंड रखी है, और जो विंग्स हैं, विंग्स के सामने जो राउंड शेप हैं, वो बिल्कुल सामने की तरफ रखें, और नीचे की तरफ में होल बनाना बहुत जरूरी है, ये इस तरह से, कोई भी पॉइंटेट टूल लेकर, बस छोट इसी आप होल बनाएं, और अगर आप होल पूरी आरपार बना लेंगे, तो उसके बीच में से आप कोई धागा भी क्रॉस करके, उसे इस तरह से हैंक करके भी रख सकते हैं, और इस तरह से स्टिक पे उसे होल करके भी रख सकत और ध्यान रखें कि जो हमारी विंग्स हैं, मैंने विंग्स आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताया है, बस उसे गोल सा बना के, बस दो पार्ट में कर लीजेगा आप, और जो उसकी टेल है, वो किसी में पॉइंटेड रखें, किसी में फ्लाइट रखें, अलग-अलग तर देना है, तो अब यह सब तयार है, अब हम इने पेंट करते हैं, यहां पर मैं ब्लू करके ब्लू कलर कर रही हूं, आप अपनी ही चॉइस का कोई भी हम कलर कर सकते हैं, हर कलर इन पर बहुत अच्छे लगते हैं, और इनके विंग्स पर आप चाहें डॉट डालिए या फिर कोई डिजाइन बनाएं, मैं बहुत सिंपल करूँगी, अपने बर्ड्स को किसी भी तरह का पहले एक सिंगल प्लेन कलर दीजिएगा, फिर बाद में उसके विंग्स को आप डिजाइन करें, और मैं इसकी चॉँच को अभी यलू कर रही हूं, और ब्राउन भी कर सकते हैं, अगर आप ड्रॉइंग या पेंट करने में बिल्कुल नए हैं, तो कोई बात नहीं है, आप ट्राई करें, बर्ड्स तो रंग बिरंगी ही बहुत अच्छी लगती है, ये सोचना नहीं है कि किस कलर का बनाया जाए, डिर सारी कलर भी उसमें कर दीजिए, आप तब भी वो अच्छे लगेंगे, तो अब मैं इसकी विंग्स को पेंट कर रही हूँ, देखिए आप, दोस्तों मैं बहुत जादा जीरो हूँ, पेंट में, ड्रॉइंग में, मुझे ड्रॉइंग बिल्कुल भी नहीं आती है, पर जो मेरा शौक है, बस उसी के होसले से मैं बहुत होसला मिल जाएगा, तो दोस्तों देखिए इस तरह से मैं इसमें क्या डिजाइन मैंने बनाया है, और बाकी के जो बर्ट से उस पर मैंने उनकी विंग्स पर सिंपल डॉट भी रखा है, ये भी बहुत अच्छा लगेगा, अगर आप उसका बेस कलर जो है डाक रखेंगे, तो लाइट उसके उपर डिजाइन डालें, तो दोस्तों इस तरह की छोटी डिटेलिंग के लिए पॉइंटिड ब्रश का होना जरा जरूरी है, ये इतनी जादा महंगी भी नहीं आती है, टेन रुपीस तक में भी आ जाता है, तो अगर आप पेंट करें किसी भी चीज़ तो दो ब्रश जरूर अपने पास रखें, एक तो फ्लाइक ब्रश और एक इस तरह का पॉइंटेड, आजकल स्कूल के सभी बच्चों को इस तरह की ब्रशेस बहुत जरूरी होते हैं, तो अगर घर में छोटे बच्चे हैं, तो उनसे भी आप ले सकते हैं, तो अब ये मेर बर्ड बनकर तयार है, तो इसी तरह से अपनी गार्डन को रंग बिरंगा बनाएं, फूल ना भी हो तो छोटी छोटी इस तरह की चीजें वहां रखें, मेरे काफी सारी जो यूट्यूब में मेरे व्यूवर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, वो मुझे कुछ ना कुछ पूछते हैं कि कोई प्लांटर है, ये आपने कहां से लिया है, तो दोस्तों कुछ एक चीजें में ऑनलाइन लेती हूँ, कुछ कभी एक्जिबिशन में दिख जाए, तो इस तरह की चड़िया मुझे नहीं मिली, तो मैंने बना लिया, और फ्रेंट्स ये सभी जो पेंट ह ये पानी में धुलते नहीं है, चाहे ये बारिश में भी पड़े हो, अगर आपको कोई डाउट है, पेंट को लेकर की पानी में घुल जाएगा, धुल जाएगा, तो आप थोड़ा सा फेविकोल इसमें मिक्स कर सकते हैं, ये जो एक्रिलिक पेंट होते हैं, ये बहुत नहीं है, तो आप पुराने नेल पेंट भी यूज में ला सकते हैं, नेल पेंट तो हमारे पास होते ही हैं, डेर सारी रंग उसमें लगाएं, अपने बर्ट्स को रंग भी रंगे, देख सकते हैं, आप यहां पर मैंने बहुत कलर दिया हैं, और अब ये सभी बनकर देख सकते हैं, या बहुत सुंदर लगते हैं, पर एक बात का ध्यान रखें, जब आप कले यूज करें, तो अच्छी सी कले ही लीजेगा, और उसे पूरे अच्छी तरह सी सूखनी दीजेगा, तभी आपका पींट अच्छे से हो पाएगा, और अब ये सब अपने अगर कले का ध्यान रखें, सॉफ्ट कले ना लें, वो ड्राइ नहीं होंगे, वो सूखेंगे नहीं, और ये ड्राइ कले है, एर ड्राइ कले है, ये हवा में ही सूख जाते हैं, इन्हें धूप में रखने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, तो बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको इसके बॉड़ी पार्ट्स बनाना बताया, और पेंट आप अपने हिसाब से देख लीजेगा, क्या आप लगाएं, क्या आपको अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं, मैंने बहुत सिंपल डिजाइन इन में बनाया है, तो इसी तरह के कई चीजें जो हैं, वो मै क्या आपको आपको अच्ता है?